सेरेब्रल पाल्सी यानी कि CP एक ऐसी बीमारी है जिसको अगर हो गया किसी बच्चे को तो पेरेंट और बच्चे दोनों के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम वाली सिचुएशन होती है। इसका सबसे बड़ी बात यह है कि इसका कोई इलाज नहीं है, बस इसके कुछ मैनेजमेंट हैं जिससे कि हम इस बीमारी के असर को कम कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद नूर आलम खान, आपका अपना चाइल्ड स्पेशलिस्ट। आप लोगों की बहुत डिमांड के बाद मैं ये टॉपिक लेके आया हूं। आज मैं आपको बताऊंगा कि सेरेब्रल पाल्सी क्या है, क्यों होता है, उसके सिम्टम क्या होते हैं, जिस बच्चे को CP हो गया उसको क्या क्या और कॉम्प्लिकेशन होते हैं, सेरेब्रल पाल्सी यानी कि CP क्यों होती है, इसकी डायग्नोसिस क्या है, कैसे हम पता लगाते हैं, और सबसे लास्ट में बताएंगे कि इसका ट्रीटमेंट यानी कि इसका मैनेजमेंट क्या है। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबी है, थोड़ा पेशेंस के साथ देखिएगा, लेकिन मैं प्रॉमिस करता हूं कि आपको बहुत ज़्यादा काम की जानकारी मिलेगी जो कि और किसी ने नहीं बताया होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले ये क्वेश्चन आता है कि सेरेब्रल पाल्सी आखिर है क्या, किस तरह की बीमारी है ये। तो दोस्तों सेरेब्रल पाल्सी एक बीमारी है, एक ग्रुप ऑफ डिसऑर्डर है जिसमें कि दो वर्ड आते हैं, सेरेब्रल और पाल्सी। सेरेब्रम का मतलब होता है ब्रेन यानी कि दिमाग, और पाल्सी का मतलब होता है वीकनेस यानी कि कमजोरी। अगर हम सिंपल वर्ड में कहें तो सेरेब्रल पाल्सी में कुछ ऐसी कमी आ जाती है, कुछ ऐसे डिसऑर्डर होते हैं जिसकी वजह से बच्चा अपने मसल्स पे, मांसपेशी पे कंट्रोल नहीं कर पाता और बच्चा अपने पोस्चर मेंटेन नहीं कर पाता, अपने जो मांसपेशी की यूज़ है वो नहीं कर पाता, जिसकी वजह से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशन होते हैं जो मैं आगे डिस्कस करूंगा। बच्चा चल फिर नहीं पाता, अपनी डेली एक्टिविटीज़ नहीं कर पाता या फिर एक्टिविटीज़ लिमिटेड हो जाती हैं। अब क्योंकि इसमें इंजरी ब्रेन में होती है तो इसके साथ साथ और भी दिक्कतें आती हैं, जैसे कि दौरे आना, सुनाई कम पड़ना, दिखाई कम पड़ना, खाने में पीने में दिक्कत, कॉन्स्टिपेशन रहना, दौरे आना, हाथ और पैरों में सुन्न रहना, आईक्यू कम होना। तो दोस्तों अब ये क्वेश्चन ये आता है कि सेरेब्रल पाल्सी होता क्यों है, इसके होने की वजह क्या क्या है। तो सेरेब्रल पाल्सी दोस्तों होता है डेवलपिंग ब्रेन में इंजरी से। डेवलपिंग ब्रेन मतलब जो ब्रेन अभी बन रहा है, हम में आप में या 5 साल से ऊपर का बच्चा अगर है उसको अगर कोई इंजरी होती है ब्रेन में तो CP नहीं बनेगा। CP बनेगा बच्चा या तो माँ के पेट में है वहाँ पे कोई इंजरी हो गई, या बच्चे के पैदा होने के टाइम हो गई, या फिर बच्चा पैदा हो गया उसके बाद हो गई। तो माँ के पेट में जो सबसे ज़्यादा चांसेस होते हैं तब होते हैं, यानी कि 80% तक माँ के पेट में बच्चा होता है तब CP के चांसेस होते हैं। 10% तब होते हैं जब बच्चा पैदा हो रहा है, और 10% होता है पैदा होने के बाद। तो आपने यहाँ पर ये बात नोटिस करी होगी कि सबसे ज़्यादा जो CP कॉमन है वो है इंट्रायूट्राइन, यानी कि बच्चा माँ के पेट में होता है।
अब माँ के पेट में ऐसी क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं जिससे CP हो सकता है? सबसे पहली चीज़, माँ को कोई इन्फेक्शन हो गया हो, जैसे कि टॉर्च का इन्फेक्शन या HIV का इन्फेक्शन या फिर चिकन पॉक्स का इन्फेक्शन या फिर रूबेला, इस तरह के बहुत सारे इन्फेक्शन होते हैं जो कि माँ के पेट में हो सकते हैं। उसके अलावा माँ में न्यूट्रिएंट की कमी है, पोषक तत्वों की कमी है, माँ ने सिगरेट की, शराब की लत लगा रखी है, माँ ने कोई ड्रग ले रखी है जैसे कि दौरे की दवा, नींद की दवा, ये सब दवाएँ। इसके अलावा माँ को बीपी की शिकायत है बहुत ज़्यादा, थायराइड की कमी है, या फिर हो सकता है कि बच्चे के ब्रेन में कोई अनोमली हो, ब्रेन डेवलप ना कर रहा हो किसी वजह से, माँ ने फोलेट कम लिया है, फोलिक एसिड कम लिया है, माँ में खून की कमी है, या फिर कोई जेनेटिक डिसऑर्डर है, किसी तरह का सिंड्रोम है, या फिर कोई और इस तरह की इंसल्ट हो गई पेट में, पेट में चोट लग गई जब बच्चा माँ के पेट में था उस वक्त कोई इंजरी हो गई। और ये तब हो सकता है जब माँ को ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, किसी तरह का एब्रप्शियो हो गया, जो प्लेसेंटा है जहाँ से बच्चे को खून पहुँचता है, जहाँ से बच्चे को ऑक्सीजन और खाना पहुँचता है, उसमें किसी तरह की डिजीज़ हो गई, या फिर बच्चा बहुत प्रीमेच्योर है, या फिर ट्विन बच्चे हैं, एक से ज़्यादा बच्चे हैं और उनको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा है। दोस्तों यही रीज़न है कि सारे गायनेकोलॉजिस्ट और पीडियाट्रिशियन बहुत ज़्यादा एम्फेसिस देते हैं, बहुत ज़्यादा आपको सजेस्ट करते हैं कि जब बच्चा माँ के पेट में हो, मतलब कि 9 महीने बहुत अच्छे से अपना चेकअप करवाएं, डॉक्टर के पास विजिट कराएं और अपना रेगुलर टाइम टू टाइम दिखाते रहें। इसके बाद जो दूसरा कॉमन है यानी कि 10%, वो बर्थ के टाइम पे। अब बर्थ के टाइम पे हो सकता है बच्चा आपका देर से रोया हो, ब्रेन में ऑक्सीजन कम पहुंची हो, या फिर हो सकता है बच्चे ने माँ के पेट में लैट्रिन कर दी हो और वो उसके फेफड़ों में जाके फंस गई हो, जिसकी वजह से बच्चे को ऑक्सीजन नहीं पहुँची। या फिर ये हो सकता है कि बच्चा जब माँ के पेट में था तो उसके फीटल मूवमेंट्स कम हो गए हों, डॉक्टर ने आपको बताया हो कि बच्चे की धड़कन कम हो रही है, या फिर डिलीवरी के टाइम फोर्सेप लगाने की वजह से सिजेरियन में किसी तरह से बच्चे के सर में चोट आ गई हो, या फिर डिलीवरी के टाइम पे माँ का ब्लड बहुत ज़्यादा कम हो गया हो, जिसकी वजह से बच्चे को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं पहुंचा, ऑक्सीजन नहीं पहुंची। फिर तीसरे नंबर पे आता है बर्थ के बाद। अब बर्थ के बाद जो सबसे कॉमन वजह है वो है बच्चों का हाई लेवल जॉन्डिस। इसलिए जॉन्डिस बच्चे को हो तो तुरंत चेकअप कराते रहें। जॉन्डिस के अलावा बच्चे में किसी तरह का स्ट्रोक हो गया हो, ब्लीडिंग हो गया हो, खून के थक्के ब्रेन में जम गए हो, या फिर बच्चों को इन्फेक्शन हो गया हो, तो ये सब बर्थ के बाद भी हो सकता है। इसके बाद हम बात करते हैं दोस्तों सेरेब्रल पाल्सी के symptoms पे। तो symptoms डिपेंड करता है कि इंजरी किस लेवल की है, सेरेब्रल पाल्सी किस टाइप की है। 4 टाइप के जो कॉमन है वो मैं आपको बताता चलूँ। सबसे पहला होता है डाइप्लेजिक CP, जिसमें बच्चे के दोनों पैर अकड़े हुए रहते हैं, हाथ भी अकड़ा हो सकता है बट पैर तो बिल्कुल सीधे होते हैं अकड़े हुए। दूसरा होता है क्वाड्रिप्लेजिक CP, जिसमें कि बच्चे के चारों हाथ पैर अकड़े हुए होते हैं, हाथ इस तरह से अकड़ा हुआ होता है और पैर भी अकड़ा हुआ होता है, बिल्कुल सीधा होता है, मोड़ना मुश्किल होता है। इसके बाद आता है हेमिप्लेजिक CP, जिसमें कि एक बॉडी हाफ पार्ट बिल्कुल भी वीक होता है, या तो वो वीक होगा या तो फिर पूरा अकड़ा हुआ होगा।
इसके बाद चौथे नंबर पे आता है एथेटॉइड CP, जिसमें कि पूरी बॉडी में अजीब तरह की अकड़न होगी, कोई ऐसे अकड़ रहा है, कोई ऐसे अकड़ रहा है, कोई यूं घूम रहा है, साथ में हाथ में इस तरह के मूवमेंट्स होते हुए दिखेंगे। CP के सिम्टम्स से कुछ अर्ली साइंस होते हैं, जैसे कि जब बच्चा 6 महीने से कम है, आपने देखा कि बच्चा फीडिंग कम ले रहा है, दूध कम पी रहा है, दूध पीता है तो बार बार निकाल देता है, दूध निगलने में दिक्कत होती है, बार बार बच्चों को ठसका लग रहा है, बच्चों को वॉमिटिंग बहुत ज़्यादा हो रही है, बच्चा इतना ज़्यादा ढीला है कि आप हाथ में उठाते हैं और हाथ से स्लिप कर जाता है। जैसे सपोज करिए ये एक बच्चा है हमारे पास, अगर इसको CP होगा, इसके हाथ को हम यूँ उठाएंगे तो ये हाथ ऊपर उठ जाएंगे और बच्चा हाथ से स्लिप कर जाएगा। और जो पैर है इसके, ये जब आप बच्चे को इस तरह से उठाएंगे तो बच्चे के हाथ पैर बिल्कुल सर इस तरह से हो जाएगा, इतना टोन बच्चे की कम होती है। इसके अलावा बच्चा क्राई करता रहता है, हर वक्त रोता रहता है, चुप नहीं होता, बच्चे की नींद प्रॉपर नहीं होती है, सोता है बार बार उठ जाता है, कॉन्स्टिपेशन कब्ज लगातार बना रहता है। बच्चे से आप इंटरेक्ट करते हैं, बातें करते हैं तो वो आँख से आँख नहीं मिलाता है। जब आप कोई टॉय वगैरह बच्चे के आँख के पास ले जाते हैं तो वो बच्चा रिस्पॉन्ड नहीं करता है। तो ये सब सिम्टम हुए 6 महीने से पहले के अर्ली इन्फेंसी से। उसके बाद की अगर हम बात करें तो जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता है, जो उसका बॉडी का ढीलापन है वो टाइटनेस में बदलती जाती है, हाथ पर उसके अकड़ना स्टार्ट हो जाते हैं, दौरे आना स्टार्ट हो जाते हैं, बच्चा हर वक्त सलाइवा निकालता रहता है, मुंह से आप कुछ खिलाते हैं तो बच्चा चबा नहीं पाता, बच्चे को कब्ज़ बना रहता है, पेशाब करता है तो पूरी तरह से ब्लैडर खाली नहीं हो पाता, बार बार पेशाब करना होता है बच्चे को। इसके अलावा बोलने में दिक्कत होती है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, बच्चे के जो माइलस्टोन है वो डिलीट हो जाते हैं। बच्चा टाइम से चलना फिरना उठना बैठना नहीं कर पाता, और मान लीजिए चलता भी है बच्चा तो अपने पैरों को बिल्कुल अकड़ा के चलता है। जैसे ये बच्चा है, अगर इसको CP होगा तो इसके ये जो पैर है ये यहाँ से बिल्कुल सीधे रहेंगे, इस तरह से दोनों पैर इससे सीधे रहेंगे। बच्चा जब चलेगा तो अपने पैरों को ऐसे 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 घुमा के चलेगा। मतलब जब बच्चा चलता है तो अपने पैरों को मोड़ के, ऐसे मोड़ के चलने के बजाय ये इस तरह से इस तरह से इस तरह से घुमा के सीधा सीधा अकड़ा के ऐसे अपने पैरों को रखता है। और सेरेब्रल पाल्सी के जो सिम्टम मैंने बताया उनके अलावा बहुत सारे प्रॉब्लम बच्चे को साथ में होती है, क्योंकि बच्चे की जो प्रॉब्लम होती है वो मसल के कंट्रोल से होती है। तो बॉडी की जो भी चीज़ें हम करते हैं, चलते फिरते उठते बैठते खाते पीते, हर चीज़ जो हम करते हैं वो करते हैं हम मसल्स के कोऑर्डिनेशन से। जब कोऑर्डिनेशन ही नहीं है, कंट्रोल ही नहीं है, तो वो सारी चीज़ें हैम्पर होती हैं। भाई एक एक करके हम जानते हैं कि क्या क्या दिक्कतें बच्चों को आती हैं। सबसे पहले खाने पीने की दिक्कतें। बच्चों को आप कोई भी चीज़ खिलाते हैं तो वो च्यू नहीं कर पाता, चबा नहीं पाता, सलाइवा गिरता रहता है, वो कोई चीज़ निगल नहीं पाता, जिसकी वजह से जो फीडिंग है, जो न्यूट्रिएंट है, उनकी कमी हो जाती है। दूसरा ये होता है कि बच्चे को अपने जो ब्लैडर है, यानी कि जो पेशाब की थैली है और लैट्रिन जो रास्ता है, वहाँ का जो एक वॉल्व होता है, स्फिंक्टर होता है, जिससे हम कंट्रोल करते हैं, उस पर कंट्रोल बच्चे खो जाता है।
जिसकी वजह से बच्चे को कॉन्स्टिपेशन रहता है, पेशाब करने जाता है, यूरिन करता है तो बहुत ज़्यादा नहीं निकल पाता, एक दो बूंद निकलने के बाद फिर वो बंद हो जाता है, पूरी तरह से ब्लैडर खाली नहीं होता, बार बार उसको पेशाब का इन्फेक्शन होने लगता है। कॉन्स्टिपेशन की वजह से उसका पेट टाइट रहता है, हर वक्त बच्चे को दर्द रहता है, रोता है जिस टाइम बच्चा पॉटी कर रहा होता है, दर्द से चिल्लाता है, बहुत सारे और डिजीज़ हो जाती है कॉन्स्टिपेशन की वजह से। इसके अलावा 25 से 45% ऐसे बच्चों में दौरे की शिकायतें होती हैं। दौरे हर तरह के हो सकते हैं, हाथ पैर हिल सकते हैं, आंखें ऊपर जा सकती हैं, या फिर हो सकता है बच्चा बैठे बैठे खो जाए, कोई रिस्पॉन्स ना करे, कुछ भी ना करे। और 50% से ज़्यादा CP के बच्चों में आईक्यू की कमी होती है। ऐसे बच्चों में देखने में भी दिक्कत होती है, किसी में कॉर्टिकल ब्लाइंडनेस होता है जिसमें बच्चा देखता तो है लेकिन वो चीज़ों को समझ नहीं पाता ये क्या देख रहा है। किसी में आंखें टेढ़ापन, भेंगापन, ये सब होता है। बच्चों में सुनने की दिक्कत होती है, बच्चे के कान तो सही होते हैं लेकिन अंदर जहाँ पर रिसेप्टर होता है, जहाँ पर बच्चा आवाज़ समझता है, वहाँ पर इंजरी की वजह से बच्चा सुन भी नहीं पाता। और एक पेन यहाँ पर बहुत ही प्रॉब्लमेटिक चीज़ है, बच्चों को हर वक्त पेन रहता है। पेन होता है क्योंकि मसल्स में स्टिफनेस होती है, कड़ापन होता है। कब्ज़ की वजह से बच्चे के बार बार एसिड मुंह में आता रहता है, उसकी वजह से अंदर पूरा छिल जाता है, जिसकी वजह से उसको पेन होता रहता है। साथ में बोलने में प्रॉब्लम होती है, बच्चा बात करता है तो प्रॉपर वर्ड नहीं बना पाता, मुंह से चीज़ों को नहीं बोल पाता, बस बच्चा हर वक्त कराता रहता है, आ आ, जब बोलता भी है तो पा पा मम्मा इस तरह से करके एक खिंची खिंची से आवाज़ बच्चा बात करता है। अब क्योंकि जो सांस लेने वाली जो मांसपेशी है उनमें भी कोऑर्डिनेशन नहीं होता, जिसकी वजह से बच्चा सांस प्रॉपर नहीं ले पाता और बार बार उसको सीने के इन्फेक्शन, निमोनिया ये सब होता रहता है। हाथ पैरों में मूवमेंट कम होने की वजह से जो जॉइंट्स हैं, जो जोड़ हैं, जोड़ कड़े पड़ जाते हैं, जोड़ों में अंदर जाम हो जाता है, उसके बाद उसको मूवमेंट करना भी बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसके बाद हम बात करेंगे CP की डायग्नोसिस के बारे में। तो फ्रेंड्स, सेरेब्रल पाल्सी की डायग्नोसिस मेनली तब बनती है जब माँ बाप ये देखते हैं कि बच्चा हमारा सही टाइम पे चला नहीं, बैठा नहीं, उठा बैठा नहीं, माइलस्टोन अचीव नहीं किया, तो वो हमारे पास पीडियाट्रिशियन पर लेके आते हैं। तो मेनली जो क्लिनिकल एग्जामिनेशन है, बच्चों को हमने देखा, हिस्ट्री ली, उसके बाद फिर जो एग्जामिन करने के बाद ही CP की डायग्नोसिस लगभग बन जाती है। मेनली क्लिनिकल डायग्नोसिस होती है जो कि आपका डॉक्टर बच्चों को देख के बताता है, बहुत ज़्यादा जांचों की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन फिर भी हम कुछ जांचें कराते हैं। हालांकि एक चीज़ मैं यहाँ पर आपके बताता चलूँ, जो CP की डायग्नोसिस होती है जनरली वो 16 से 18 महीने में बनती है। उसका रीज़न ये होता है कि शुरू में जब बच्चे का माइलस्टोन डिले होता है तो पेरेंट्स हल्के में लेते हैं, सोचते हैं कि ठीक है आगे सही हो जाएगा, इसीलिए वो देर से हमारे पास आते हैं, जिसकी वजह से बच्चे की जो डायग्नोसिस है वो डिले हो जाती है। लेकिन अगर आप अर्ली शुरू से ही ये बात का ध्यान रखें कि बच्चा माइलस्टोन अचीव कर रहा है, टाइम से नहीं कर रहा है, ज़रा सा भी अगर डिले होता है तो आप अलर्ट होते हैं और अपने डॉक्टर को दिखाते हैं, तो ये 6 से 8 महीने पे ही डायग्नोस हो सकता है। तो इसीलिए बच्चे के माइलस्टोन में नज़र रखें, माइलस्टोन कैसे कब अचीव होते हैं, बच्चा किस उम्र पर क्या करता है, उसके लिए मैंने डिटेल वीडियो पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है, ऊपर आई बटन में जाइए, वो ज़रूर देखिए और अपने बच्चे से मिलाइए।
चलिए अपने टॉपिक पे आते हैं। तो मेनली क्लिनिकल डायग्नोसिस हो गई, फिर भी हम कुछ टेस्ट कराते हैं, उसका रीज़न होता है। हम एमआरआई कराते हैं। एमआरआई से हम ये देखते हैं कि आखिर जो डैमेज है बच्चे का वो किस लेवल पे है, कितना डैमेज है, किस जगह पे डैमेज है। इसके बाद हम एक ईईजी की जांच कराते हैं, जिससे हमें पता लगता है कि कोई छुपी हुई सीजर एक्टिविटी तो नहीं है, दौरे तो नहीं आ रहे हैं बच्चे को। कुछ सीजर ऐसे होते हैं जिसमें कि ऊपर से हमें नहीं दिखता कि दौरे पड़ रहे हैं, बल्कि अंदर अंदर बच्चे को दौरे आ रहे होते हैं। इसके अलावा हम कुछ खून की जांच कराते हैं, जिससे हम पता लगाते हैं कि बच्चे को खून की कमी तो नहीं है, किसी तरह का एनीमिया तो नहीं है, बच्चों को इन्फेक्शन तो नहीं है। बाकी जो चीज़ें हैं, प्लेटलेट्स हैं, काउंट्स वगैरह हैं, वो सब बच्चे के ठीक है, नॉर्मल है या नहीं है। इसके बाद हम दो इंपॉर्टेंट चीज़ें कराते हैं। पहले बच्चे की आंखों की जांच कराते हैं, विज़न टेस्ट करते हैं। दूसरा बच्चों के कान की जांच और सुनना है, उसका हियरिंग टेस्ट करते हैं। इसके अलावा एक जांच और हम करा सकते हैं, बच्चे का आईक्यू टेस्ट करा सकते हैं, उससे हमको पता लगता है कि उसकी मेंटल एबिलिटी किस लेवल तक है। तो दोस्तों अब हम बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट की, सेरेब्रल पाल्सी के ट्रीटमेंट की। तो फ्रेंड्स एक चीज़ क्लियर कर लीजिए अपने माइंड में कि सेरेब्रल पाल्सी की जो बीमारी है वो परमानेंट है। परमानेंट मतलब कि वो अब ठीक नहीं हो सकती, क्योर नहीं हो सकती। और एक चीज़ और आप याद रखिए कि ये जो डिजीज़ है प्रोग्रेसिव नहीं है, नॉन प्रोग्रेसिव है। मतलब जितना डैमेज बच्चे को होना था वो हो गया, अब आगे डैमेज नहीं होगा। तो यहाँ पर सवाल ये आएगा, डॉक्टर साहब जब ट्रीटमेंट हो नहीं सकता तो आप यहाँ बैठ के बता क्या रहे हो? तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ट्रीटमेंट नहीं है, हमें उसको मैनेज करना होता है। हमें बच्चों को बेस्ट से बेस्ट देना होता है, ताकि जो कॉम्प्लिकेशन मैंने अभी आपको पहले बताया कि ये कॉम्प्लिकेशन होते हैं, वो कॉम्प्लिकेशन ना होने पाए। अब कॉम्प्लिकेशन क्या क्या हो सकते हैं, हमें क्या क्या ध्यान रखना है। हमें बच्चे की जो एबिलिटी है, उसके हाथ पैर इतने काम कर जाएं कि वो किसी पे डिपेंड ना रहे, खुद से वो उठ के वॉशरूम चला जाए, खाना पीना खा ले, ड्रेस चेंज कर ले, और जिस लेवल तक वो सक्षम है उस लेवल तक वो कोई ना कोई ऐसा काम धंधा ऑक्यूपेशन कर ले जिससे कि उसकी लाइफ चलती रहे। दूसरा हमें ये करना होता है कि बच्चे की जो अकड़न है, हाथ पैर का अकड़ना है, उसे रोकना होता है, उसके लिए दवाइयाँ देनी होती हैं। दौरे अगर आ रहे हैं, सीजर साथ में है तो उसका मैनेजमेंट करना होता है। बच्चे की प्रॉपर नींद होते रहे इसके लिए मेडिसिन देनी होती है। बच्चे की जो हाथ पैर में अकड़न हो रही है, अकड़न को कम करना होता है, दवा भी उसके लिए होती है और फिजियोथेरेपी भी होती है। साथ में बच्चे का अगर देखने में प्रॉब्लम है तो उसके लिए प्रॉपर मैनेजमेंट हो, प्रॉपर विजन उसका, अगर रिफ्रैक्टिव एरर है तो ग्लासेस प्रोवाइड हो, और अगर किसी और तरह की स्क्विंट है, भेंगापन है तो वो उसकी सर्जरी हो। कान में अगर हियरिंग प्रॉब्लम है तो उसी के जो एड्स आते हैं वो बच्चों को प्रोवाइड किया जाए। साथ साथ बच्चों को जो पेन है, हर वक्त का चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त पेन है, उसके पेन को कम किया जाए। इसके अलावा बच्चे को जो प्रॉपर ऑक्यूपेशन में लगाया जाए, उसको पढ़ाई लिखाई, उसकी जो ऑक्यूपेशनल ट्रेनिंग है वो सब प्रॉपर की जाए, ताकि बच्चा आगे समाज में जी सके, सक्षम हो सके। दोस्तों ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है, इसलिए यहाँ पर ट्रीटमेंट डिटेल में मैं आपको नहीं बताऊंगा। डिटेल में ट्रीटमेंट के लिए इसके बाद मैं वीडियो डालूंगा, जिसमें कि मैं अलग अलग एस्पेक्ट का अलग अलग टाइम पर डालूंगा। जैसे कि एक वीडियो होगी जिसपे कि मैं आपको सिर्फ इस बात पे फोकस करूंगा कि बच्चे की जो न्यूट्रिशन है, खिलाने पिलाने में कैसे आपको ध्यान रखना है। दूसरा, बच्चे के कॉन्स्टिपेशन के बारे में मैं बताऊंगा। तीसरा, ये बच्चे की जो बाकी जो स्टिफनेस है, कड़ापन है, बॉडी हिल नहीं रही है, मांसपेशी काम नहीं कर रही है, उसको आपको किस तरह से ठीक करना है, किस तरह से मैनेज करना है। साथ में आपको ऐसे बच्चों में क्या क्या ध्यान देना है, क्या क्या चीज़ें आपको मैनेज करनी है, क्या क्या आपको ट्रीटमेंट वगैरह आपको टाइम टू टाइम दिलवाते रहना है, ये सब मैं आगे वीडियो में बताऊंगा। तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि वो वीडियो आपसे मिस ना हो। ऐसी बहुत सारी मैं वीडियो इस चैनल में डालता रहता हूं जो कि बच्चों से, डिजीज़ से, न्यूबॉर्न से रिलेटेड होती है। अगर आपको सब जानकारी चाहिए तो इसे सब्सक्राइब अभी कर लीजिए और जो भी इससे फ़ायदा उठा सकते हैं उनको शेयर करिए। दोस्तों, अपना प्यार हमारे चैनल पर ऐसे ही बनाए रखिए और देखते रहिए हमारा channel healthy child. Thank you.